आज हम बनाएंगे एक तम क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी चावल के आठे का डोसा और इसके साथ बहुत ही टेस्टी चटनी बनाएंगे ये डोसा और चटनी बहुत ही जल्दी बनकर तयार हो जाते हैं इन्हें बनाना पहुत आसान है नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका श्याम्र सोई में, तो चलिए शुरू करते हैं बनाना दोसा बनाने के लिए हम एक कप चावल का आटा लेंगे, हमने धाई सो एमेल वाले कप से मेजर किया है, दो टेबल स्पून सूजी लेंगे, दोनों चीजों को अच्छे से मिक्स कर दीजी, और अब हमने यहां सवा दो कप पानी लिया है एक कप चावल का आटा और दो टेबल स्पून सूजी ली है, उसका पूरा डबल हमने पानी मिला दिया है, अच्छे से मिक्स कर देंगे, और अब हम इसमें कुछ सबजियां मिलाएंगे, हमने यहां पर आधा कप के करीब बारिक कटा हुआ हरा धनिया, आठ से दस कड़ी प प्याज को बारिक काट कर डाल देंगे, एक छोटा चमच जीरा, स्वाद की अनुसार नमक डाल दीजिये, एक छोटा चमच नमक लग जाएगा, और एक छोटा चमच रेड चिली फ्लेक्स डाल दिया है, अच्छे से मिक्स कर लेंगे, और इसे हम आधा घंटा के लिए से छे मिनिट के लिए रोस्ट करेंगे, मौंग फली अच्छे से सिख चुकी है, हम इसे एक अलग बरतन में ट्रांसफर कर लेंगे, अब हम उसी पैन में एक चमच तेल लेंगे, तेल गरम हो जाने पर आधा चमच जीरा, एक छोटा चमच उड़त की दाल डालिए, गैस का प्लेम लो रखिए, और उड़त की दाल और जीरे को अच्छे से भून लीजिए, अब हम इसमें एक छोटी साइच का प्यास डाल देंगे, और तीन से चार लहसुन की कली लेंगे, इन्हें भी हम अच्छे से भून लेंगे, सौफ्ट होने तक, जब यह आधे सौफ्ट हो जाएंगे, तब हम इसमें पांच से छे सूखी लाल मिर्च डालेंगे, साथ ही मैं यहाँ एक इंच इमली का टुकडा और दो पिंच हींग डाल रही हूँ, यहाँ पर मैंने चार तीखी वाली लाल मिर्च ली है, और दो कश्मीरी लाल मिर्च ली है, आप अपने अकोर्ड होने के बाद हम इसे मिकसर के जार में डाल कर पिसेंगे, अब हम मिकसर का जार लेंगे, उसमें यह मूंख वली और यह मसाला डाल देते हैं, साथ ही स्वाद के अनुसार नमक डाल दीचिए, और अब हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल कर पीस लेंगे, तो जरूरत के according आप पानी डालते जाए और इसे पीस लीजिए हमने चटनी को पीस कर तयार कर लिया है और पूरा एक कप पानी लग गया है अब हम तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में एक चमच तेल लेंगे इसमें हम एक चमच सरसों के दाने डालेंगे इने भून लेंगे साथ ही मैं यहां आधा चोटा चम्मच उड़त की दाल डाल रही हूं इसे भी हम भून लेंगे और अब हम इसमें 8 से 10 कड़ी पता डालेंगे और 2 सुखी लाल मिर्चे डालेंगे इन्हीं भी हम आधा एक मिनिट के लिए भून लेते हैं तड़का हमारा तयार हो चु हो गया है और यह देखिए अच्छे से हमारा बेटर सेट हो चुका है यदि आपको थोड़ा सा भी गाड़ा लगे तो एक से दो टेबल स्पून पाने डाल दीजिएगा अब हम एक नोन इस्टिक तवे को तेल से अच्छे से ग्रीज कर लेंगे अब हम घोल को तवे पर डा देखिएगा इस पर थोड़ा सा तेल डाल दीजिए और फ्रेंट्स जैसे जैसे यह सिखेगा इसमें अच्छी सी जालियां बनती जाएगी यह दोसे को सिखने में थोड़ा टाइम लगता है यह देखिए अब उपर की सतय एकदम से सूख गई है लेकिन जब तक यह नीचे कर देख लेते हैं यह देखिए हलका सा ब्राउन हो गया है तो मैं इसे पलट कर दूसरी साइट से भी सेक लूँगी यह देखिए बहुत ही सुंदर कलर आया है हमने डोसे को पूरे टाइम मेडियम फ्लेम पर ही बनाया है तो यह हमारा डोसा बनकर तयार है बहुत ही क्रिस् पर ये फैल जाए और ये देखी जालियां बनने लगी है नीचे से ब्राउन दिखेगा तब हम इसे परट लेंगे आप इस डोसे को नारियल की चटनी और मुंख्फली की चटनी के साथ सव कीजिए आपको खाकर मज़ा आ जाएगा ये देखे हमारा ये बहुत ही क्रिस्पी जोसा बनकर तयार है तो फ्रेंट्स यदि आपको रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके